Hello everyone, welcome back. आज हम लोग बात करेंगे हाईवे इंजीनियरिंग में Road Project से जुड़े हुए Surveys के बारे में कि जब हम एक रोड की शुरुआत करते हैं तो उसमें आपको क्या-क्या Surveys उसमें जुड़े हुए होते हैं, उन Surveys को किस तरह से हम कंडक्ट करते हैं, उन सर्वे का पर्पस क्या होता है, ये सारी चीज़ें हम लोग पढ़ेंगे आज के वीडियो में। तो आप बोर्ड पे देख पा रहे होंगे कि आपको चार तरह के प्रोजेक्ट दिए हुए हैं। First desk study, second reconnaissance survey, third preliminary survey and fourth location survey. ये चार वो सर्वे होते हैं जब हम एक Road Project की शुरुआत करते हैं, जब हम उसकी प्लानिंग करते हैं कि हमें एक रोड बनाना है, इस इन सिटीज़ से इन सिटीज़ को कनेक्ट करना है, तो उनमें ये चार Surveys का हम लोगों को ध्यान रखना पड़ता है। तो आइए एक एक करके जानते हैं कि ये चारों Surveys क्या हैं। पहला Desk Study. Desk Study आप नाम से समझ पा रहे होंगे कि ये ऑफिस में बैठ के करने वाला वो सर्वे है जिसमें हम लोग जो हमें जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की तरफ से और, अ, सर्वे ऑफ इंडिया की तरफ से जो हमें टोपोग्राफिकल मैप्स प्रोवाइडेड होते हैं, रेनफॉल इंटेंसिटी के मैप्स प्रोवाइडेड होते हैं, हम इन सारी चीज़ों का स्टडी करते हैं ऑफिस में बैठ करके। उसमें देखते हैं कि हमारे इस पूरे एरिया में, इस लोकेलिटी में कहाँ पे रेसिडेंशियल एरियाज़ हैं, कहाँ पे आपको रिवर्स एंड पॉन्ड्स हैं, कहाँ से आपको दो अलाइनमेंट डिसाइड किए हैं आपने, जैसे आपने तीन अलाइनमेंट डिसाइड किए हैं कि ये तीन आपके प्रोबेबल रोड्स हैं, प्रोबेबल रूट्स हैं, इनमें आपको रोड्स कंस्ट्रक्ट करना है, जिनमें से कोई एक आगे जा करके फाइनल होगा। तो ये सारी चीज़ें जो आप मैप को देख करके अंडरस्टैंड करते हैं, वहाँ का फ्लड लेवल कितना है, वाटर लेवल कितना है, रेनफॉल कितने, कितनी होती है, ये सारी चीज़ें की जो हम लोग स्टडी करते हैं वो आता है आपको Desk Study में। इसमें आप देख पा रहे होंगे पहला आपको रीडिंग टोपोग्राफिकल मैप, हम लोग टोपोग्राफिकल मैप को ऑफिस में रीड करते हैं, उसके बाद उसमें से इंफॉर्मेशन ऑब्टेन करते हैं कंटूर्स के बारे में। टोपोग्राफिकल मैप में 10 मीटर के कंटूर इंटरवल पे कंटूर्स दिए हुए रहते हैं, तो इससे आपको पता चल जाता है कि आपके एरिया का कंटूर क्या है, आपको वहाँ पे रोड आपको ग्रेडियंट में प्रोवाइड करना है या नहीं करना है। अगर वो सेम कंटूर पे है तो वो बिल्कुल स्ट्रेट रोड बनेगा, अगर वो उनमें कंटूर का चेंज हो रहा है तो उसमें आपको ग्रेडियंट किस तरह से, जो आपके अलाउेबल ग्रेडियंट होते हैं हाईवेज़ के लिए या डिस्ट्रिक्ट रोड्स के लिए, वो किस तरह से आपको अप्लाई करने हैं, ये सारी चीज़ें। उसके बाद ड्रेनेज फीचर्स की वहाँ पे किस तरह से वाटर ड्रेन आउट होने के लिए क्या-क्या फैसिलिटीज़ हैं, रिवर कितनी दूरी पे हैं, ग्राउंड का स्लोप क्या है, ये सारी चीज़ें आपको टोपोग्राफिकल मैप में मिलती हैं। एग्जिस्टिंग रोड्स, रिवर, पॉन्ड्स, ये सारी चीज़ें आपको टोपोग्राफिकल मैप में बनी हुई होती हैं। इसके बाद आता है आपको जियोलॉजिकल फीचर्स, जैसे कि faults and ground water table. Ground water table तो हम लोग सब जानते हैं, तो वो आपको जियोलॉजिकल फीचर एक होता है कि आपको ग्राउंड में वाटर टेबल कितना ऊपर या कितना नीचे है, जिससे आपको ये अंदाज पड़ जाता है कि अगर फ्लड आएगा तो फ्लड आने के चांसेस कितने हैं, उसके, उसका वाटर लेवल कितना राइज हो चुका है पिछले हंड्रेड ईयर्स में और कितना राइज हो सकता है, ये सारी चीज़ें आपको जियोलॉजिकल मैप में मिलती हैं। इसके बाद आता है आपको फॉल्ट्स।
फॉल्ट क्या होता है? जो हमारा अर्थ है वो आपको छोटे-छोटे टेक्टोनिक प्लेट्स से कनेक्टेड है, तो वो जो प्लेट्स होते हैं उन दो प्लेट्स के बीच का जो कनेक्शन होता है वो कहलाता है हमारा फॉल्ट। तो जनरली हम लोग क्या कोशिश करते हैं कि फॉल्ट जोन में हम लोग कोई भी कंस्ट्रक्शन अवॉइड करते हैं, क्योंकि फॉल्ट जब अर्थक्वेक आएगा, अर्थक्वेक आने का मतलब क्या होता है कि दो, दो आपके प्लेट्स जो हैं वो आपस में मूव कर रहे हैं, तो वो जो उनका आपस का मूवमेंट होगा वो उस फॉल्ट जोन जो क्रैक जोन का लाइन है वो मूव करेगा इस तरह से। तो उसके ऊपर में अगर हम अपने बिल्डिंग्स या रोड्स कंस्ट्रक्ट करेंगे तो उनमें आपको गैप्स और वो क्रैक्स दिखाई देगा। तो इसलिए हम लोग कोशिश करते हैं कि जब हम फॉल्ट जोन पता करें और फॉल्ट जोन में हम लोग कंस्ट्रक्शन को अवॉइड करें। इसके बाद आता है रेनफॉल इंटेंसिटी मैप कि रेनफॉल कितना होता है, वहाँ पे वाटर लॉगिंग कितना होता है, कितनी इंटेंसिटी से आपको रेनफॉल होगा, रोड को वो अफेक्ट करेगा या नहीं करेगा, ये सारी चीज़ें हम लोग रेनफॉल इंटेंसिटी मैप से पढ़ते हैं। और उसके बाद आता है पॉसिबल रूट्स। ये सारी चीज़ों को देखने के बाद हम ऑफिस में ही एक पॉसिबल रूट्स डिसाइड करते हैं कि हमें जो दो सिटीज़ को कनेक्ट करना है उनके पॉसिबल रूट्स क्या-क्या हो सकते हैं। ये सारी काम होता है आपको Desk Study में। इसके बाद आता है हमारा Reconnaissance Survey. Reconnaissance Survey क्या करता है कि ये आपको जो आपने पॉसिबल रूट्स यहाँ डिसाइड कर रखे हैं, ये पॉसिबल रूट आपने इन सारे फीचर्स को ध्यान में रखने के बाद डिसाइड किए, फिर इन पॉसिबल रूट्स को ये टेक्निकली साइट पे जा करके विजिट करके वहाँ पे इन सारे रूट्स के सब सारे इंफॉर्मेशन हम लोग ऑब्टेन करते हैं। इंफॉर्मेशन जैसे कि इसमें क्या करते हैं Reconnaissance Survey में कि determine any necessary deviation in the basic geometry to be provided in road. अब रोड में हम ज्योमेट्री क्या क्या प्रोवाइड करते हैं, एक तो हमारा रोड का क्रॉस सेक्शन होता है, रोड की जो अलाइनमेंट होती है, दूसरा हम लोग उसमें अगर कहीं वाटर सिस्टम क्रॉस कर रहा है तो हम लोग उसमें आप एक स्मॉल ब्रिज या कलवर्ट इस तरह से कुछ सप्लाई वो देते हैं, प्रोवाइड करते हैं। तो वो जो हम फाउंडेशन प्रोवाइड करेंगे उस ब्रिज का, तो कहीं वो उसमें कुछ चेंजेस आने की ज़रूरत है कि नहीं है, जो इस सर्वे में डिसाइड किया गया था कि ये एक रिवर को क्रॉस करेगा, लेकिन उस रिवर को क्रॉस करने में वो फिजिबल है कि नहीं है, वहाँ पे ब्रिज कंस्ट्रक्ट हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, ये सारी चीज़ें आप करते हैं Reconnaissance Survey में। Reconnaissance Survey मतलब है कि साइट पे जा करके खुद से देख करके ऑब्जर्व करना। इसके बाद हम लोग करते हैं एरियल रिकॉनिसेंस या फिर ग्राउंड रिकॉनिसेंस। पहला स्टेप होता है वो होता है आपको ग्राउंड रिकॉनिसेंस। आप ग्राउंड रिकॉनिसेंस स्टार्ट करते हैं, आप साइट पे जाते हैं, आप वहाँ के सारे फीचर्स को देखते हैं, किस तरफ आपको रेसिडेंशियल एरिया है, आपको जो पॉसिबल रूट्स दिए गए थे Desk Study में वो पॉसिबल रूट्स किस तरफ है और सिटी का डायरेक्शन किस तरफ है, उसमें से कौन सा रूट बेस्ट होगा जो आप चूज़ करेंगे कि ये रूट अगर हम सेलेक्ट करें तो इससे जो सारे बेनिफिट्स है वो सारे लोगों तक पहुंच पाएगा, या फिर वो आपको कहीं किसी ट्रबल वाले रास्ते से तो नहीं है कि वो किसी के, अ, प्रॉपर्टी को क्रॉस करता हुआ जा रहा हो, किसी का घर बना हुआ हो और उसके बिल्कुल नज़दीक से जा रहा हो। ये सारी चीज़ें हम लोग Reconnaissance Survey में, ग्राउंड सर्वे में देखते हैं। अब अगर ग्राउंड रिकॉनेसेंस पॉसिबल नहीं है, ग्राउंड रिकॉनेसेंस मतलब ग्राउंड सर्वे कि ग्राउंड पे जाकर के विजुअली उसको देखना, अगर ये पॉसिबल नहीं है या फिर इससे इंफॉर्मेशन ऑब्टेन नहीं हो पा रही है तो हम लोग करते हैं फिर एरियल रिकॉनेसेंस। एरियल रिकॉनेसेंस क्या होता है, जो आपने फोटोग्रामेट्रिक सर्वे में पढ़ा था, उसमें आप कैमरे की मदद से, लेंस की मदद से आप फ्लाइट्स में अपने कैमरे को अमाउंट करके फिर उसमें आप birds eye view birds eye view लेते हैं और उससे आपको सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो आपको क्लियरली मिल जाती है। जो आप ग्राउंड पे खुद खड़े होकर के नहीं देख पा रहे होंगे वो सारी चीज़ें आपको एरियल Reconnaissance में मिल जाएंगी। इसके बाद आप फाइनल कर सकते हैं कि आपका जो पॉसिबल रूट्स दिए गए थे उसमें से आप कौन से रूट को प्रेफर करेंगे, ये आपका काम है Reconnaissance Survey में। उसके बाद मोस्ट फिजिबल रूट वो तो चूज आपने कर लिया। उसके बाद है अलाइनमेंट, ग्रेडियंट, Kerbs, जो सारी चीज़ें आप इसमें डिसाइड आपने ऑफिस में किया था कि आपको कहाँ पे Kerbs प्रोवाइड करने हैं, आपको कितने स्लोप्स होंगे, इन सारी चीज़ों को आपको Reconnaissance Survey में साइट पे जा करके प्रैक्टिकली देखना है कि ये सारी चीज़ें फिजिबल है कि नहीं है। Kerbs अगर प्रोवाइड करना है तो Kerbs किस तरह से कहाँ पे प्रोवाइड हो सकता है, बिल्कुल कोई ऐसा टेढ़ा मेढ़ा रोड तो कहीं नहीं बन जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आपको Reconnaissance Survey में आएंगी। उसके बाद है प्लान प्रिपेयर करना। Plan to be prepared of general profile, cost estimate and material availability. ये एक प्लान आपको प्रिपेयर करके ऑफिस में सबमिट करना पड़ेगा कि वहाँ पे आपको मटेरियल किस तरह से अवेलेबल होंगी, मटेरियल कितने डिस्टेंस पे अवेलेबल है, लेबर किस तरह से अवेलेबल होंगे, ये सारी चीज़ें। प्लस आपको कॉस्ट एस्टिमेट कि आप एक प्रोबेबल कॉस्ट एस्टिमेट बनाएंगे कि अगर हम इस तीनों में से जो पॉसिबल रूट्स लेते हैं तो तीनों रूट्स का जो कॉस्ट एस्टिमेट होगा वो क्या होगा, और उसके हिसाब से आप एक फाइनल रोड सेलेक्ट करेंगे कि ये हमारा बेस्ट पॉसिबल रूट है। इन तीन, अगर आपने तीन रूट्स पहले Desk Study में फाइनल किए थे तो Reconnaissance Survey में आप उन तीन में से एक रूट को फाइनल करेंगे कि ये हमारा बेस्ट रूट पॉसिबल होगा। तो Reconnaissance Survey के बाद आता है Preliminary Survey. Preliminary Survey में हम लोग क्या करते हैं, जो हमने Reconnaissance Survey में जो हम लोग Desk Study से जो फाइनल रूट हम लोग चूज़ किए थे उस फाइनल रूट का हम लोग एक्चुअल टेक्निकल सर्वे करते हैं और सारे इन्फॉर्मेशन, सारे डेटाज हम लोग कैलकुलेट करके उसको एक मैप में प्रोवाइड करते हैं ताकि उसके बेसिस पे फिर आगे कंस्ट्रक्शन हो सके। तो वो जो ड्राइंग प्रिपरेशन, जिसको एक्चुअल टेक्निकल ड्राइंग प्रिपरेशन होता है, वो आपको बनता है Preliminary Survey में। अब ये कैसे बनता है, तो हम लोग इसमें थियोडोलाइट की मदद से ओपन ट्रेवर्स सर्वे करते हैं और जो आपका फाइनल रूट जो इसमें Reconnaissance Survey में चूज़ किया गया है उसका हम लोग उसके सेंटर लाइन को हम लोग फाइनल मानते हुए उसका हम लोग एक सर्वे करते हैं और उसमें हम लोग सारे इन्फॉर्मेशन अचीव करते हैं, जैसे कि आपका साइड स्लोप कितना होगा, थियोडोलाइट की मदद से हम लोग उसका लेवलिंग का सारा इन्फॉर्मेशन ऑब्टेन करते हैं, फिर उसका हम लोग डिफ्लेक्शन एंगल प्रिसाइजली मेजर करते हैं, फिर आपको अगर Kerbs प्रोवाइड करने हैं तो उसका रेडियस क्या होगा, उसका स्टार्टिंग पॉइंट और एंड पॉइंट जो कर्व का होगा। अगर हम उसमें transition curve प्रोवाइड कर रहे हैं तो transition curve में जो उसका transition curve का स्टार्टिंग है उसका जो एंड है, फिर जो उसमें सर्कुलर कर्व आता है उसका जो स्टार्टिंग है और उसका जो एंड है, ये सारे इन्फॉर्मेशन हम लोग इसमें Preliminary Survey में ऑब्टेन करते हैं और फिर उसको हम लोग मैप्स में, ड्राइंग में प्रोवाइड कर देते हैं।
तो इसमें आप देख रहे होंगे technical survey of most feasible route. Most feasible route मतलब जो यहाँ से चूज किया गया हो। उसके बाद sub soil information for foundation. अब इसमें जब टेक्निकली हम लोग जब रोड की सारी बात कर रहे हैं तो अगर उस पर हमें क्रॉस ड्रेनेज प्रोवाइड कर रहे हैं, कलवर्ट हो या ब्रिज हो, तो उसका भी हमको सारा टेक्निकल इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होना होगा। तो हम लोग ग्राउंड का फिर, अ, जियो टेक्निकल सर्वे करेंगे, उसका हम लोग सॉइल का बेयरिंग कैपेसिटी और सॉइल का सबग्रेड मॉडुलस, ये सारी चीज़ें हम लोग ऑब्टेन करेंगे। और ऑब्टेन करने के बाद उसके बेसिस पे हम लोग ये डिसाइड भी करेंगे कि उसमें जो फाउंडेशन आएगा वो किस तरह का आएगा, वो स्प्रेड फाउंडेशन आएगा या राफ्ट फाउंडेशन आएगा या पाइल फाउंडेशन आएगा, ये सारी चीज़ें इसमें डिसाइड होंगी। फिर उसके ड्राइंग्स प्रिपेयर होंगे, सारे डेटाज उसके इन्फो-, अ, अवेलेबल किए जाएंगे, ये सारी चीज़ें आपको आएंगी Preliminary Survey में। उसके बाद है कंडक्टिंग ओपन इंटरवल सर्वे, ये तो हम लोग कर ही चुके हैं, इसके बेसिस पे ही हम लोगों को सारा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल होता है। तो ये है आपको Preliminary Survey, ये एक्चुअली एक तरह से आपका फाइनल सर्वे है जो आप रोड पे कंडक्ट करते हैं। जब आप ये फाइनल कर देते हैं, जो डेटाज आप प्रोवाइड कर देते हैं, जो मैप्स आप कंस्ट्रक्ट कर देते हैं, उसको यूज़ करके फिर किया जाता है लोकेशन सर्वे। लोकेशन सर्वे का मतलब क्या है कि ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर दी गई, रोड कहाँ बनना है, किस शहर में बनना है, किस लोकेशन पे बनना है, ये ड्राइंग में बता दिया गया, किन दो एरियाज को कनेक्ट करेगा, वाया रूट क्या होगा, वो सारी इन्फॉर्मेशन होंगी। रोड के क्रॉस सेक्शंस होंगे, उसमें रोड की डायमेंशन होगी, Kerbs के डायमेंशन होंगे, ब्रिजेस के डायमेंशन होंगे, ये सारी चीज़ें की जो मैप तैयार होंगी वो आपको साइट पे एक्चुअली जा करके लोकेट करना है। जब आपको ये इन्फॉर्मेशन किसी और थर्ड पार्टी को प्रोवाइड कर दिया जाएगा जिनको ये कंस्ट्रक्शन करना है, फिर वो साइट पे जा करके उसको लोकेट करेंगे कि ये रोड कहाँ पे अवेलेबल है। जो रोड जब अवेलेबल हो जाएगा तो उसका सेंटर लाइन का जो अलाइनमेंट है जिसको इसमें आपको प्लॉट किया गया था, इसमें आपको एक टेम्प्रोरी बेंचमार्क लेवल बना दिया गया था, वो टेम्प्रोरी बेंचमार्क लेवल उनको आप साइट पे जा करके एक्चुअल कंडीशन के हिसाब से साइट पे लेआउट करना पड़ेगा। रोड के स्टार्टिंग कहाँ से है वहाँ एक बेंचमार्क लगेगा, फिर हो सके तो हर 250 मीटर इंटरवल पे आपको एक टेम्प्रोरी बेंचमार्क बनाते रहना पड़ेगा, जिससे आप रोड का आगे का सारा कंस्ट्रक्शन वर्क आप उससे स्टार्ट करेंगे। उसके बाद रोड पे अगर कहीं पे फ्लाईओवर्स क्रॉस कर रहे हैं या फिर कोई रिवर क्रॉस कर रहा है, उसका ब्रिज आ रहा है, तो ब्रिज का भी स्टार्टिंग और एंड का भी आपको टेम्प्रोरी बेंचमार्क, ये सारे इन्फॉर्मेशन जो हम साइट पे जा करके प्लॉट करेंगे ये आपको आएगा लोकेशन सर्वे के अंदर। उसके बाद अब जब हम रोड का अलाइनमेंट सेलेक्ट करते हैं तो हर बार पॉसिबल नहीं होता है कि रोड जो है वो गवर्नमेंट प्रॉपर्टी से ही क्रॉस करे, वो कई बार एक दो प्लॉट ऐसे आ जाते हैं जो आपको प्राइवेट प्रॉपर्टी होती है, तो उनको एक्वायर करना ये भी लोकेशन सर्वे के अंदर में आता है। तो एक्वायर करने के लिए उसकी सारी इन्फॉर्मेशन ऑब्टेन करना, जैसे कि लैंड का अभी का कॉस्ट क्या है, लैंड आगे के जो 20 साल या 25 साल जो उसका ग्रोथ हो सकता था, वो सारे इन्फॉर्मेशन प्राइवेट पार्टी जिसका वो प्लॉट है उसको गवर्नमेंट के इसका, अ, Road Project का इन्फॉर्मेशन देकर के उनको कन्विंस करना और लीगल प्रोसेस से सारे इस लैंड को एक्वायर करके उनको जो बेनिफिट, जो प्राइवेट पार्टी है उनको बेनिफिट पहुंचा देना, ये सारा काम और सारा इन्फॉर्मेशन जो कलेक्ट किया जाता है ये इस फाइनल लोकेशन सर्वे में किया जाता है। और उसके बाद जो सबसे फाइनल होता है वो होता है cost of road project. Road project का कॉस्ट क्या आएगा, किसी भी अगर आप एक रोड को गवर्नमेंट हर रोड को अपने से कंस्ट्रक्ट नहीं करती है, वो बहुत सारे रोड को कॉन्ट्रैक्ट दे देती है दूसरे कंपनीज को कि आप इसको कंस्ट्रक्ट करके हैंड ओवर कीजिए। तो जो दूसरी कंपनीज आएगी वो उसको कैसे पता चलेगा कि रोड का कॉस्ट क्या है, तो वो कॉस्ट आपको इस लोकेशन सर्वे में फाइनल किया जाता है कि आप किस तरह का रोड बनाने वाले हैं, पीसीसी है कि बिटुमेन है, अगर बिटुमेन है तो उसमें आपका अंदर में क्या क्या उसके मटेरियल्स यूज़ होने वाले हैं, जीएसबी कितना लगेगा, WBM कितना लगेगा, और ये अर्थवर्क और एम्बैंकमेंट करने में कितना कॉस्ट आएगा, ये सारे चीज़ों का कैलकुलेशन, ब्रिज अगर आ रहा है उसमें तो ब्रिज का कंस्ट्रक्शन कॉस्ट क्या होगा, वो सारी चीज़ों को कॉस्ट को कैलकुलेट करके उसका एक बीओक्यू बनाया जाता है, बिल ऑफ क्वांटिटी। उसमें आपको इसका टोटल कॉस्ट दिया हुआ रहता है कि आपको ये मटेरियल्स लगने हैं और इसका इतना कॉस्ट आएगा। तो जिस भी पार्टी को ये कंस्ट्रक्ट करना होगा उसको ये कॉस्ट से अंदाज पड़ जाएगा कि वो रोड कितना फिजिबल है उनके लिए या नहीं है, वो कॉन्ट्रैक्ट लेना है या नहीं लेना है। तो ये सारे इन्फॉर्मेशन जो प्रिपेयर किए जाते हैं ये आपको किए जाते हैं लोकेशन सर्वे में। तो इस तरह से ये चार सर्वे को यूज़ करते हुए एक नेशनल हाईवे या फिर एक रोड कंस्ट्रक्ट करने का जो स्टार्टिंग पॉइंट होता है रोड कंस्ट्रक्शन का, उसके पहले के ये आपको चार प्रोसेस होते हैं। रोड कंस्ट्रक्शन तो एक फाइनल प्रोसेस होता है कि वो कंस्ट्रक्ट होगा और कंप्लीट हो जाएगा, लेकिन उसको कंस्ट्रक्ट करने के लिए जो एक एस्टिमेट बनाया जाता है, जो गाइडलाइन जिसको देख करके हम रोड कंस्ट्रक्ट करते हैं, वो बनता कैसे है, उसको बनने के लिए ये four three two and one step है। मतलब सबसे पहले ये Desk Study होगा, उसके बाद Reconnaissance Survey होगा, उसके बाद Preliminary Survey होगा और लास्ट में लोकेशन सर्वे होगा। इसके बाद आपको वो कॉस्ट एस्टिमेट तैयार हो जाएगा, उसके बाद फिर रोड का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगा। तो आई होप आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे channel civil engineering by dad sir को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.